जो रिदम सेंस की बात है वो बचपन से आई है। जब एक साल के थे हम, गोद में मम्मी पापा लेके मुझे दिल्ली में एनएसडी करते थे। एन एस एन एस डी जानते होंगे आप।
अच्छा। हाँ, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा बिल्कुल जी।
जी। तो वहाँ पे जब प्ले करते थे वो लोग तो गोद में लेके हमको बैठते थे। तो उसी समय से जो रिदम बजता था बगल में तबला वाले और वो तो खंजड़ी समझते हैं, खंजड़ी लेके हम उसी पे टाइमिंग पे <laughs> ऑन बीट बजाते थे।
हाँ, खजूरी सर हाँ।
एक साल की उम्र में हाथ से ही जब टैप करते थे तो रिदम में हो, होता था वो। और एक दिन ऑफ बीट हुए थे, डांस करने की बारी आई थी, पापा थे साथ में, वो ढाई साल ढाई साल के थे तब, तो ऑफ बीट कर रहे थे डांस, तो पापा ने बस हाथ ही उठाया था कि मारेंगे एक झापड़ अभी तुम सी, सीधी हो जाओगे ऐसे करके।
हम्म। अच्छा।
उसी टाइम से जो रिदम पकड़ा मैंने, वो रिदम के मामले में कोई टचवुड है कि कोई मुझे हरा नहीं सकता है। भले डांस ना कर पाऊँ मैं, लेकिन रिदम सेंस कोई नहीं कर सकता है बीट।
एने जोन राउर फिल्म आइल है ए बलमा बिहार वाला कैसन रहली?
जी। आ, हमारे को एक्टर हैं खेसारी लाल यादव जी, उनके साथ काम किया। फिल्म का रिस्पांस बहुत अच्छा है, एक अलग से किरदार में नज़र आऊँगी।
अनुभव कैसन रहल? देखी खेसारी के साथ ऐसे कि अलग पवन सिंह के स्टाइल दोसर बा, रवि जी के स्टाइल दोसर बा, खेसारी के जोन स्टाइल बा उ दोसर बा एक्टिंग के।
अनुभव बहुत अच्छा। हम्म।
तो एगो हीरोइन के एडजस्ट करे में काहे कि जहाँ पे संवाद अदायगी के बात होके एक्टिंग के बात होके तो थोड़ा सा जो टोन बा खेसारी के हीरोइन के टोन कैसे?
अरे क्यों मरवाइएगा हमको। खेसारी जी का जो टोन है, भोजपुरी जो बोलते हैं वो वो मेरे ख्याल से थोड़ा छपरा, आरा और कुछ जगह है जहाँ पे चेंज होता है भोजपुरी, कुछ शब्द का इधर उधर होता है, होता है ना, टोन भी चेंज होता है, तो उस तरीके से थोड़ा वो अलग बोलते हैं, लेकिन काम करने में बहुत कंफर्टेबल हैं, ज़्यादा मतलब एटीट्यूड नहीं, कुछ नहीं, हंसते खेलते काम निकालते हैं, हंसी मजाक करते हुए।
हाँ। जी। अक्षरा के फ्यूचर प्लानिंग?
फ्यूचर प्लानिंग ये है कि एक्टिंग अभी और अच्छे से करना है, मांझना है अपने आप को, एज एन एक्ट्रेस साबित करना है अपने आप को। हिंदी के तरफ थोड़ा शिफ्ट होने का प्लान है कि हिंदी में भी बतौर एन एक्टर साबित हो पाऊँ, लोग जान पाए मुझे, दर्शक और आशीर्वाद दें, उसकी पूरी कोशिश है मेरी।
शादी?
शादी नहीं, अभी नहीं।
क्या नहीं मतलब?
<laughs> शादी का सोचा नहीं है अभी तक। नहीं।
जिंदगी में केहू बाटे?
नहीं नहीं है, पक्का पक्का।
पक्का?
अगर होगा भी तो इंडस्ट्री का नहीं होगा।
<laughs> तीन साल के सफ़र हो गई। तीन साल में अक्षरा बहुत ऊपर गईली, बहुत ऊंचाई तय कैली, बहुत सारा हिट फिल्म भी दिली। लेकिन जब आदमी ऊपर चढ़ेला तो कई बार गिरेला भी, कई बार चोट आवेला, कई बार बहुत खुशी मिलेला तो कई बार तकलीफ भी होला, टीस उठेला। हम चाहेब कि हमने के दर्शक खातिर ऊ पल जौन टीस देलस, तकलीफ देलस, जौना से शिकायत बा शेयर करी, और जौन खुशी देलस वो शेयर करी।
जो एक प्रचलन आ रही है भोजपुरी फ़िल्म में कि हीरोज़ के रिकमेंडेशन पे हीरोइंस काम करेंगी या वो अगर चाहेंगे, हीरो सिर्फ हीरोइंस के लिए नहीं होता है, और भी टेक्नीशियंस हैं जिनके लिए हीरो के कहे अनुसार सब चलते हैं। वह हीरो अगर चाहेंगे तो ये हीरोइन रहेंगी, हीरो अगर चाहेंगे तो ये कोरियोग्राफर या ये डायरेक्टर ही रहेंगे।
हम्म,
तो ऐसा नहीं होना चाहिए। बहुत सारे तकलीफ़ तब होती है, एज ए हीरोइन हम बोल नहीं सकते हैं सेट पे, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऑब्जर्व करके अंदर ही अंदर तकलीफ़ में रहते हैं, बोल नहीं सकते हैं क्योंकि हीरोइनों का वो नहीं है, दबदबा नहीं चलता है <laughs> या कहीं कहीं पे भी नहीं चलता है।
होती है। अच्छा ई तकलीफ ई तकलीफ रेट में भी जौन प्राइस बा, हीरो के प्राइस आकाश छुआ था फिल्म के बहुत सारा हिस्सा, मतलब बड़ा हिस्सा प्रोडक्शन कॉस्ट के, टोटल फिल्म के बजट के बड़ा हिस्सा हीरो के खाता में जाला और बहुत छोटा हिस्सा।
तो हाँ। हाँ बिल्कुल। <laughs> ये हम नहीं बोलेंगे कि हीरो सब पैसा लेके जाते हैं, लेकिन हम ये बोलेंगे कि एज अ हीरोइन हीरो इन दोनों का प्राइस मतलब इतना है हीरो का तो हीरोइन का इतना है और बाकी टेक्नीशियन उसके नीचे च, चले जाते हैं।
बहुत डिफरेंस हाँ।
तो ऐसा नहीं होना चाहिए, उनका भी बढ़ाना चाहिए, हीरो के बराबर ही थोड़ा ऊपर नीचे करके करना चाहिए।
हाँ। बल्कि हम तो यही कहब कि हीरो लोग के अपन जे तथाकथित स्टार बा अपन प्राइस कम करे के चाही ताकि क्वालिटी बढ़े।
हाँ। बिल्कुल, ये करना चाहिए, ये सबको सोचना चाहिए, मिल मिल के सोचना चाहिए।
फिल्म इंडस्ट्री में फिल्म इंडस्ट्री में ऐसा का बा ए तीन साल के सफर में जौन अक्षरा के खुशी देला?
खुशी ये है कि अच्छा काम करने का मौका मिलता है। जो लोग एज एन एक्ट्रेस मुझे पसंद करते हैं वो काम देते हैं, अच्छा काम देते हैं और मैं अपने आप को प्रूव कर पाती हूँ, इस चीज़ की खुशी है। माँ बाप का सपोर्ट एनी टाइम मेरे साथ है। जब भी पीछे मुड़ के, जब भी तकलीफ़ में रहती हूँ तो पीछे मुड़ के देखती हूँ, दोनों स्तंभ के जैसा खड़े रहते हैं मेरे साथ, तो वो मेरे लिए बहुत ही बड़ी बात हो जाती है। प्लस तकलीफ़ होती है भोजपुरी इंडस्ट्री के लिए कि हीरो के कहे अनुसार सब कुछ होता है। कुछ बड़े जानकार लोग जो हम हम तो पैदा भी नहीं हुए थे उस समय से लोग काम कर रहे हैं, कोरियोग्राफर हैं, डायरेक्टर्स हैं, एक्टर्स हैं, जो कि बहुत ही अपने ज़माने में सुपरस्टार्स और सब रह चुके हैं।
उन लोगों को देखती हूँ अ, हम लोग पॉजिटिवली सोचते हैं कि उनसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। हम लोग उस नज़रिए से देखते हैं। एज़ अ गुरु कह लीजिए एज़ अ गार्जियन कह लीजिए, वैसा हम लोग देखते हैं। पर कुछ हीरोज़ जो हैं वो निकालने में या कुछ तकलीफ़ दे देते हैं, तो उन सब चीज़ों को देख के अंदर से तकलीफ़ होती है। हाल में एक फ़िल्म किया हमने जिसमें अ, कानू मास्टर जी कोरियोग्राफर थे, जिनको मैं बहुत दिल से बहुत इज़्ज़त करती हूँ क्योंकि पहली फ़िल्म मेरी उनसे उनके साथ रही और बहुत कुछ सिखाया उन्होंने, बिटिया ऐसे कर, बिटिया मतलब एकदम लाड़ प्यार से कि नहीं बहुत छोटी है, इंडस्ट्री की सबसे छोटी हीरोइन आई है।
हाँ।
तो बहुत पैम्पर के साथ उन्होंने काम सिखाया मुझे और बहुत मानते भी हैं। तो उनके साथ थोड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी। हमने एक फ़िल्म की अ, नाम तो लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए। <laughs> उसमें एक हीरो है। हुआ क्या कि अ, उनको हीरो चाहते थे कि अ, कोई और कोरियोग्राफर रहे जो कि इंडस्ट्री में आजकल हीरोज़ करते हैं, और उसमें नाम मेरा आ गया कि अ, मैंने उनको निकलवाया कानू मास्टर जी को।
जी।
तो उनका एक लंबा चौड़ा मैसेज आया मेरे पास कि बेटा जो काम करता है उनको निकलवाना नहीं चाहिए, ऑलरेडी अगर रिकमेंड ना करते हो तो। तो उस बा, बात की मुझे बहुत तकलीफ़ हुई और मैं बहुत रोई अंदर से और मैंने मम्मा को बोला कि मैं क्या करूँ माँ, ऐसे ऐसा ऐसा इल्ज़ाम लग रहा है मेरे पे। तो माँ ने बोला कि ईश्वर है ना बेटा, तुम जानते हो ना कि तुम सच्चे हो, दैट्स इट. वो उनको खुद ही क- कभी ना कभी उनको पता चलेगा और तुम लोग वापस से वैसे ही घुल मिल के रहोगे।
Thank you so much Akshara. आ माँ की बात बिल्कुल सही बा कि ईश्वर हैं।
जी।
Thank you so much हमने से बात करे खातिर, Batkahi में शामिल होके खातिर। सुन्नी अक्षरा के बात, ई जौन हीरो लोग के दबंगई बा ई बंद होके के चाही। वाकई कलाकार के कलाकार के तरह देखे के चाही आ ओकर इज्जत करे के चाही। राजनीति जौन होता भोजपुरी सिनेमा में वो सचमुच बंद होके के चाही, वो भोजपुरी सिनेमा के सेहत खातिर अच्छा नहीं खे। Batkahi में अगला हफ्ता यही दिन यही समय कोनो दूसरा सेलिब्रिटी के साथ। आज खातिर इतने। अब अपना दोस्त मनोज भाऊ के दी विदा। नमस्कार।